जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। <clears throat> हम लोग CTET Paper 2 के लिए अपना मैथ और साइंस का कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं। उस सीरीज़ में हमने मैथ और साइंस के बहुत सारे टॉपिक को अपना कंप्लीट कर लिया है। आज उसी सीरीज़ में हम लोग अपना साइंस का पहला PRACTICE SET करेंगे, ठीक है। इसमें कुछ लगभग 8 से 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं, जो कि कुछ क्वेश्चंस इसमें प्रीवियस ईयर हैं और कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हैं, जिनको आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। आज की क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इस बेसिस पे है कि ये जो क्वेश्चन लिया हूँ मैं, इसमें से दस, 8 से 10 क्वेश्चन में से कोई ना कोई एक क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, ठीक है। मैं इसमें क्वेश्चंस को डिस्कस भी करूँगा और उसके जो थोड़े बहुत डाउट वगैरह हैं उन्हें क्लियर भी करूँगा, जैसे जो एक्सप्लेनेशन में थ्योरी रह गई है, ठीक है। देखिए ये सारे कुछ क्वेश्चंस हैं और साथ में मैंने उनके एक्सप्लेनेशन भी लगा रखे हैं, वो भी आप लोग देख सकते हैं। तो आज ये आज की क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन जो है, मैंने जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने दोनों लैंग्वेज में लगा रखा है, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, ठीक है। पहले पूछ रखा है कि choose the correct path of urine in our body, ठीक है ना। तो ये हमारे शरीर में मूत्र का जो सही मार्ग है उसके बारे में पूछ रखा है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आपको CTET के अलावा आप मान लो किसी भी एग्ज़ाम टीचिंग का देते हो तो वहाँ पे ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है ना। तो इसका क्या सही डायरेक्शन है उसके बारे में पता कर सकते हैं आप। देखिए क्या होता है, जो यूरिन बनता है या जो छन्ने का काम होता है वो कहाँ पे होता है, वो किडनी में होता है, ठीक है। किडनी के बाद यूरेटर, ये एक नली होती है, यूरेटर के थ्रू वो कहाँ पे आकर के होती है, मूत्राशय, जहाँ पे जिसे हम लोग यूरिन ब्लैडर के नाम से जानते हैं, वहाँ पे इकट्ठा होती है। देन उसके बाद यूरेथ्रा, यूरेथ्रा को हिंदी में मूत्रमार्ग कहते हैं, वहाँ से फिर निकाल दिया जाता है शरीर के बाहर। तो ये पूरा प्रोसेस, ये रास्ता होता है किसका, यूरिन का, यूरिन डिस्चार्ज करने का, ठीक है। तो अब अपने ऑप्शन में देख लेते हैं। सबसे पहला तो देखिए ये जिस ऑप्शन में यहाँ पे देखिए मूत्राशय से ही शुरू किया है तो ये तो पहले ही गलत हो जाएगा, क्योंकि यूरिन दो स्टेप तो आपको याद हो गया होगा कि एक तो कहा क्या कि किडनी में बनता है, तो पहला स्टेप तो चालू होगा वो कहाँ से, किडनी से, हिंदी में इसको वृक्क बोलते हैं, ठीक है। और वो जहाँ से निकलता है उस रास्ते को क्या बोलते हैं, मूत्र मार्ग बोलते हैं, ठीक है। तो लास्ट में तो ये आएगा, तो जहाँ पे इसके अलावा शुरुआत और लास्ट है वो ऑप्शन तो वैसे भी कट जाएंगे। ये वाला देखिए शुरुआत कहाँ से था, मूत्राशय से, तो ये कट गया। ऑप्शन बी को जरा देखिए, एंडिंग कहाँ पे दे रहा है, मूत्रवाहिनी, ये भी कट जाएगा, ठीक है। क्यों, क्योंकि इतना तो आपको याद है कि जो एंड होगा वो मूत्र मार्ग से होना है, ठीक है। तो ये दो ऑप्शन हो गया। तो देखिए उसके बाद यूरेटर में जाता है, किडनी के बाद कहाँ जाता है, यूरेटर में। तो यूरेटर की हिंदी होती है मूत्रवाहिनी, ठीक है ना। तो वृक्क उसके बाद मूत्रवाहिनी में जाएगा, देन उसके बाद कहाँ से उसमें जाता है, ब्लैडर में जाकर के संचित हो जाता है, ठीक है, ये आ जाता है मूत्राशय जिसको बोलते हैं, उसके बाद मूत्र मार्ग में आ जाता है। तो ये जो थर्ड ऑप्शन आपका दे रखा है ये सबसे करेक्ट पाथ को एक्सप्लेन करता है किसके, यूरिन डिस्चार्ज के, आवर बॉडी, ठीक है। आई होप ये क्वेश्चन आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। ये चाहे तो आप रट लो, चाहे याद रख लो, कैसे भी करके ये क्वेश्चन आपको देखने को ज़रूर मिलेगा, इस टाइप का एक क्वेश्चन, ठीक है ना। और ये मैंने डायग्राम भी बना रखा है किधर किधर से पास होता है, ठीक है। तो किडनी कितनी होती है, दो किडनी होती है सेम के बीज की जैसे, ठीक है ना। आज ये नेक्स्ट क्वेश्चन को भी इसी तरह से डिस्कस कर लेते हैं। देखिए एक बार प्रीवियस ईयर में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था, तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस बनने वाले थे सारे हमने ले रखे हैं, ठीक है ना। तो देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है, एक मिनट, हाँ ये पेपर क्वेश्चन थोड़ा ऊपर हो गया क्या। अंतः श्वसन के दौरान वायु का सही मार्ग क्या है। देखिए जब हम लोग इनहेलेट करते हैं, सांस लेते हैं, तो उसमें मैंने जब चैप्टर डिस्कस किया था उसमें बताया था कि जब हम लोग सांस लेते हैं तो उसमें कई सारी गैसेज होती हैं। बेसिकली तीन गैसेस का मिश्रण होता है। मैंने उसमें परसेंटेज भी सबकी बताई थी, ऑक्सीजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया और नाइट्रोजन हो गया, ठीक है ना। इन चीज़ों पे हमने पहले बात कर रखी थी। इस क्वेश्चन में इनका क्या पूछा हुआ है, करेक्ट सीक्वेंस पूछा है कि किस किस रास्ते से होकर के जाते हैं, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहला तो ये होता है नासिका से होकर के जाता है, ये चीज़ें आप लोग समझते होंगे। <clears throat> क्या होता है जब हम सांस लेते हैं, ये जो नाक का पार्ट होता है दो साइड का, ठीक है, जिसमें म्यूकस और हेयर पाए जाते हैं। और अच्छा कई बार ये पूछ लेता है कि जो नासा छिद्र है उसमें म्यूकस और हेयर का क्या काम होता है, तो ये जो एयर होता है उसको प्योरीफाई करने का काम करते हैं एक तरह से, कि जो डस्ट पार्टिकल वगैरह होते हैं उनको रोकने के लिए, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले कहाँ जाता है, नासल कैविटी से नाक के द्वारा यहाँ पे आएगा। उसके बाद जो अगला पाथ मिलता है फेरिंग्स मिलता है, ठीक है ना। फेरिंग्स की हिंदी होती है ग्रसनी, ठीक है, यहाँ पे आप लोग लिखना चाहो तो लिख सकते हैं ग्रसनी, क्योंकि आप लोग दोनों मीडियम से होंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले नासा छिद्र से या नासिका से कहाँ पे जाएगा, फेरिंग्स में जाएगा। फेरिंग्स के बाद हमारा एक छोटा सा यहाँ पे बना होता है, हड्डी जैसा होता है, जिसको हम लोग लैरिंग्स बोलते हैं, ठीक है ना। लैरिंग्स या फिर उसी को स्वरयंत्र भी बोलते हैं, जहाँ से आवाज़ निकलती है। जब हम बातें करते हैं तो जो ध्वनि प्रोड्यूस करता है उसे लैरिंग्स बोलते हैं, ठीक है ना। तो फेरिंग्स के बाद कहाँ पे जाता है, जो गैसेज होती हैं लैरिंग्स में जाती हैं, जिसकी हिंदी क्या होती है, स्वरयंत्र में जाती है, ठीक है ना। उसके बाद देखिए ट्रैकिया है। <clears throat> ट्रैकिया की हिंदी की अगर बात करें तो इसको बोला जाता है श्वास नली, ठीक है ना। ये पूरा देखिए नली इस तरह से बनी हुई है, ट्रैकिया में आता है, जिसको श्वास नली बोलते हैं, ठीक है। तो क्या पाथ हो गया, पहले नाश नासिका में जाएगा, नासल कैविटी में, देन कहाँ पे जाएगा, फेरिंग्स, हिंदी क्या होती है उसकी, ग्रसनी में जाएगा। फेरिंग्स के बाद फिर लैरिंग्स, लैरिंग्स के बाद ट्रैकिया में जाएगा, ठीक है ना।
और श्वास नली हो गया। ट्रैकिया के बाद एल्वली में जाता है, जिसको कि कूपिका बोलते हैं। ये देखिए छोटी छोटी यहाँ पे देखिए फिगर में बना हुआ है, ये जो छोटे छोटे ना इस तरह से पार्ट निकले हुए, जैसे आप पौधे में देखते होंगे पत्तियों में इस तरह से रहता है, वैसे ही इसका स्ट्रक्चर होता है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ से जाकर के फेफड़े में जाता है प्योरिफिकेशन के लिए, ठीक है ना। तो ये चीज़ हो गया। तो पाथ आप लोग को समझ में आ गया, nasal cavity, then pharynx, then larynx और ट्रैकिया, फिर उसके बाद एल्वेली में जाएगा, ठीक है ना। एल्वेली या फिर कूपिका बोलते हैं। तो ये ऑप्शन देख लीजिए कहाँ पे है। ये कह रहा है नॉसल्ट्रिस मतलब नासिका, नासिका के बाद सीधा स्वरयंत्र में ले जा रहा है, तो ये ऑप्शन कट गया, क्योंकि नासिका के बाद तो उसमें जाना चाहिए ना ग्रसनी में, जिसको कि हम लोग क्या बोल रहे हैं, फेरिंग्स, ठीक है ना। तो इंग्लिश वाला देख लेते हैं। देखिए नासल पास, नासल तो उसके बाद है नहीं, नॉस्ट्रिल आएगा तो ये तो ऐसे ही कट गया, नासा मार्ग तो है नहीं, स्वरयंत्र से शुरू कर रहा है, ये भी कट गया ऑप्शन, ठीक है। तो एक ये ऑप्शन बचा हुआ है, देखिए नॉस्ट्रिल्स, उसके बाद फेरिंग्स, फेरिंग्स के बाद लैरिंग्स, लैरिंग्स के बाद ट्रैकिया और फिर एल्विया, ठीक है ना। तो ये आपका हो जाता है, हिंदी में देख लो, नासिका, ग्रसनी, स्वरयंत्र और श्वास नली, श्वास नली के बाद सीधा कुपिका, ठीक है। तो ये आपका डी ऑप्शन इस पर करेक्ट हो जाता है, ठीक। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो शुरू मैं जिसको ज़्यादा इंपॉर्टेंट बताऊंगा उसमें से कोई एक ना एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन हो गया अपना। आज ये नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। अब उसके बाद एक दो मैंने छोटे छोटे भी क्वेश्चन ले रखे हैं। देखिए क्या कह रहा है, फोटोसिंथेसिस मतलब प्रकाश संश्लेषण के दौरान मुक्त ऑक्सीजन कहाँ से आती है। जो फोटोसिंथेसिस होता है, आप लोग जानते हैं पौधे कैसे अपना भोजन बनाते हैं, फोटोसिंथेसिस मीन्स कि प्रकाश संश्लेषण में, ठीक है ना। तो प्रकाश संश्लेषण में जो भोजन बनता है तो आप लोग सुने होंगे कि पौधे हमें ऑक्सीजन देते हैं, ठीक है ना। तो वो ऑक्सीजन कहाँ से निकलता है ये पूछ रहा है इसमें कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो मुक्त ऑक्सीजन है कहाँ से आती है। तो ये जो एच टू ओ होता है, एच टू ओ होता है, इसमें से ऑक्सीजन रिलीज होती है, तो जल हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है ना। ये भी क्वेश्चन हो गया, छोटा सा क्वेश्चन था, ये सारे क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है ना। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं अपने। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप इंपॉर्टेंट मार्क कर सकते हैं, ठीक है। कह रहा देखिए, आहार नाल का कौन सा भाग यकृत से पित्त प्राप्त करता है। तो आप लोगों ने यकृत मतलब समझ रहे हैं, लीवर जो होता है बाइल जूस को रिलीज करता है, जिसको इंग्लिश में बाइल जूस बोलते हैं और हिंदी में पित्तरस बोला जाता है, ठीक है ना। तो ये कह रहा है आहार नाल का कौन सा भाग है जो यकृत से पित्तरस प्राप्त करता है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, जो छोटी आंत होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, इसका आंसर जो होगा छोटी आंत मतलब कि स्मॉल इंटेस्टाइन है। जो छो, छोटी आंत होती है वो बाइल जूस रिसीव करती है कहाँ से, एक तो देखिए इससे यकृत से और एक अग्नाशय से भी, दोनों जगह से जो इसका रिसीव करती है कौन करता है, छोटी आंत, मतलब कि स्मॉल इंटेस्टाइन। अब इसके कार्य और देख लेते हैं थोड़ा सा, इसको इसका इसका एक्सप्लेनेशन भी देख लेते हैं हम लोग छोटी आंत के बारे में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है छोटी आंत का, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं आप लोगों के, ठीक है। देखिए अगर हम अपने बॉडी में आपको क्वेश्चन ऐसे मिल जाता है कि कंप्लीट डाइजेशन कहाँ होता है बॉडी में, तो वो जो होता है कहाँ पे होता है, पूर्णतः पाचन छोटी आंत में ही होता है, ठीक है ना। और ये क्या काम करता है, ये कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, प्रोटीन, वसा का विघटन काम करता है। मतलब कार्बोहाइड्रेट हो गया, प्रोटीन हो गया, वसा हो गया, इन सब चीज़ों को ब्रेक करने का भी काम यहीं पे होता है, पाचन करने, एक तरह से पाचन यहीं पे होता है, ठीक है। ये हो गया। देखिए ये वाला दे रखा है ना, यह पित्त को यकृत और अग्नाशय से प्राप्त करता है। यही क्वेश्चन पूछा गया था ना कि जो आहार नाल का कौन सा भाग है जो यकृत से पित्त को रिसीव करता है, तो देखिए यही छोटी आंत होती है जो पित्त को कहाँ से रिसीव करती है, यकृत और अग्नाशय दोनों से, ठीक है ना। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो गया। और क्या है, आंत में वसा बड़ी बड़ी गोलिकाओं के रूप में उपस्थित। अच्छा देखिए जो वसा होता है, फैट होता है, वो बड़े बड़े पार्ट में हमारी बॉडी में रहता है, उसको ब्रेक कहाँ पे वो होता है, छोटी आंत में ही होता है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ इंपॉर्टेंट टॉप पॉइंट इससे रिलेटेड लिखे हुए हैं स्मॉल इंटेस्टाइन से, ये आप लोग पढ़ सकते हैं। तो ये वाले तीन लाइन तो बहुत इंपॉर्टेंट थी जिसको आपको याद रखना है, <clears throat> ठीक है। तो ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है पेशियों में ऑक्सीजन की कमी से अक्सर क्रिकेट खिलाड़ियों में ऐंठन हो जाती है, ऐसा किसके कारण होता है? अच्छा, क्रिकेट खिलाड़ियों ही नहीं बल्कि आप भी अगर जब रनिंग करते हैं तो आप देखते होंगे बॉडी पेन होती है, थकान महसूस होती है, या जो पटेला अपना पैर का जो निचला वाला भाग होता है मसल्स वाला जहाँ पे मांस होती है, वहाँ पे देखेंगे आप मतलब दर्द होता है या ऐंठन जैसा होता है, ठीक है ना। तो ये किसकी वजह से होता है वो पूछ रखा है। ये क्या होता है, जो हमारी बॉडी में ग्लूकोज होता है, ठीक है ना, तो ग्लूकोज कई बार देखिए आपको ऑप्शन पे भी जाना पड़ेगा, कई बार ग्लूकोज को डायरेक्टली बता देता है कि लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट होने की वजह से या लैक्टिक एसिड के जमाव की वजह से थकान होता है, ठीक है। किसका, ग्लूकोज का, ग्लूकोज, ठीक है। कई बार ये दे देगा कि ये लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो रहा है, और कई बार क्या होता है इसके दोनों स्टेप दे देता है। ग्लूकोज पहले जो होता है कन्वर्ट होता है किसमें, पाइरुवेट में, किसमें, पाइरुवेट में, ठीक है ना, पाइरुवेट में, उसके बाद कन्वर्ट होता है लैक्टिक एसिड में, ठीक। तो अगर आपको ग्लूकोज से डायरेक्ट लैक्टिक एसिड में कन्वर्जन का ऑप्शन नहीं दिया है तो आप ये देखिए कि कहीं पे क्या पाइरुवेट को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट करवाया है, तो थकान का ये भी कारण होता है, ठीक है। पहला ऑप्शन देखते हैं, कह रहा है पाइरुवेट का एथेनॉल में रूपांतरण होता है, ये तो गलत हो गया, एथेनॉल में नहीं बल्कि लैक्टिक एसिड में, ठीक है। दूसरा क्या कह रहा है, पाइरुवेट का ग्लूकोज में रूपांतरण, ये बिल्कुल ही गलत दे रखा है, जब भी कन्वर्ट होता है ग्लूकोज पाइरुवेट में कन्वर्ट होता है, ठीक है।
तीसरा क्या कह रहा है, ग्लूकोज का पाइरुवेट में रूपांतरण नहीं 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 होता, बल्कि हाँ होता तो ये ऑप्शन भी आता अपना, ठीक है। अगला कह रहा है कि पाइरुवेट का लैक्टिक अम्ल में रूपांतरण होता है। अभी मैंने बताया ना, या तो ग्लूकोज का लैक्टिक एसिड में रूपांतरण देगा या फिर पाइरुवेट का लैक्टिक में। तो लास्ट ऑप्शन में देखिए ये दे रखा है कि पाइरुवेट जो है कन्वर्ट हो जाता है लैक्टिक एसिड में। तो लैक्टिक एसिड के जमाव की वजह से ही खिलाड़ियों में या एथलीट्स में या आम पर्सन में भी रनिंग वगैरह के बाद क्या होता है, थकान होता है, ठीक है। तो इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आई होप क्वेश्चंस आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे। अगले क्वेश्चंस पे आ जाते हैं अपने। इसमें हमने बस क्वेश्चंस क्वेश्चंस ले रखे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, आमाशय की भीतरी परत हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl, ठीक है, से निम्नलिखित में से किसी एक द्वारा सुरक्षित होती है, सही विकल्प चुनिए। अच्छा, आप लोगों ने सुना होगा कि जो हमारा आमाशय होता है वो क्या करता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का स्राव करता है, ठीक है ना, जो कि भोजन के पचाने में, भोजन की क्षारीयता को कम करने में यूज़फुल होती है, ठीक है। तो कभी आपने ये सोचा होगा, अगर वैसे आप लोगों ने सुना होगा कि HCl बहुत हार्ड होता है तो ये क्या काम करता है, हाथ कहीं पे भी पड़ जाता है तो वो कट कर देता है। तो ऐसा क्यों नहीं करता, पेट के अंदर अगर HCl release हो रहा है तो पेट की जो आंतरिक परत है इसको कट क्यों नहीं कर रहा है, ठीक है ना। तो ये वही क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो ये क्या होता है, जो हमारा पेट होता है उसके आंतरिक परत जो होती है उस पर म्यूकोसा लगा होता है, ठीक है ना, हिंदी में उसे श्लेष्मा बोला जाता है, ठीक। तो म्यूकोसा क्या होता है, एक चिपचिपा पदार्थ होता है जो कि HCl को और हमारी जो बॉडी का ये आमाशय का जो पेट का पार्ट होता है उसे डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आने देता है, जिसकी वजह से इसको क्षति नहीं पहुंचती है, ठीक है ना। तो कौन सा, कौन इसे बचाने का काम करता है, सुरक्षित रखता है, तो वो म्यूकोसा, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, श्लेष्मा बोलते हैं। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये देखिए सुरक्षित के लिए पूछा था तो आप बी करेक्ट कर दोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं अपने। देखिए अगले क्वेश्चन में क्या क्या रखा है इसने। <clears throat> हाँ देखिए ये भी एक इम्पॉर्टेंट है, उन्हीं तीनों की तरह जो लास्ट शुरू में दो क्वेश्चन कराए थे वैसे ही इसमें भी, उसमें हमने देखा था मूत्र मार्ग पूछा गया था, उसके बाद जो इनहेलेट करते हैं सांस उसका मार्ग पूछा गया था। इस क्वेश्चन में जो हम भोजन ग्रहण करते हैं उसका मार्ग पूछा गया है, ठीक है ना। देखिए क्या कह रहा है, मानव आहार नाल में भागों का सही क्रम कौन सा है, कैसे आहार नाल कैसे कैसे शुरू होता है। अगर आप लोगों को कोई दिक्कत आ रही है तो चैप्टर भी मैंने करवा रखा है, वहाँ पे जा कर के पाचन वाले चैप्टर में ये चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है ना। तो भोजन सबसे पहले कहाँ पे जाता है, सबसे पहले देखिए ये जाता है हमारा वो मुख से खाना, ये जो माउथ कैविटी होती है यहाँ से हम लोग खाना खाना शुरू करते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाता है ग्रास नली में, ग्रास नली से होते हुए हमारे अमाशय मतलब कि पेट में आ जाता है, फिर छोटी आंत, फिर बड़ी आंत से जो जो वेस्ट वगैरह होते हैं वो निकाल दिया जाता है शरीर के बाहर, ठीक है। तो सबसे शुरुआती तो मुख से होगा, तो देखिए मुख तो सारे ऑप्शन में दे रखा है, लेकिन एंडिंग जो होगा वो होगा लार्ज इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन में, ठीक है। जो बड़ी आंत होती है उसमें इसका एंड होता है पाचन का, मतलब कि जो आहारनाल का सबसे लास्ट पार्ट होता है वो कौन सा होता है हमारा, लार्ज इंटेस्टाइन। तो देखिए जिसमें लास्ट है, जिसका लार्ज इंटेस्टाइन हो वही हो जाएगा आंसर में, ठीक है ना। और उसके बाद ग्रास नली फिर आता है, तो देखिए मुख, फिर ग्रास नली, फिर अमाशय, फिर छोटी आंत और बड़ी आंत, ठीक है। तो ये जो डी ऑप्शन है इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाता है, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है, आहार नाल का कैसे कैसे पास, किस तरह से नीचे की तरफ है वो चीज़ याद रखना है, ठीक है। अच्छा, कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो पानी होता है वो कहाँ डाइजेस्ट होता है, तो वो बड़ी आंत में ही होता है, लार्ज इंटेस्टाइन में होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन हो गया आपका। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग क्या कह रखा है। ये तो काफ़ी आसान क्वेश्चन है। कह रहा है पादप कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है, प्लांट किचन किसे कहा जाता है। तो आप लोगों ने ये ये क्लास एट्थ की एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, जो कि हरित लवक, ठीक है ना, क्लोरोप्लास्ट जिसे बोलते हैं, उसको पौधों का किचन भी कहा जाता है, रसोई घर भी कहा जाता है। तो ये याद रखोगे आप लोग, ठीक है। किसको, हरित लवक को, क्योंकि हरित लवक की प्रेजेंस में ही पौधे अपना भोजन बनाते हैं। ये क्वेश्चन भी हो गया। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि कोशिका सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था। तो जो सेल के बारे में बताया था, सेल का जो सिद्धांत दिया था कोशिका का, वो किसने दिया था। तो सबसे पहले आप लोगों को थोड़ा सा मैं सेल के बारे में बता देता हूँ। सेल क्या होता है, <clears throat> ह्यूमन बॉडी या किसी की भी सबसे स्मॉलेस्ट वर्किंग पार्ट होता है, ठीक है, सबसे छोटा कार्यात्मक इकाई होती है, उसे हम लोग सेल या फिर ये कोशिका बोलते हैं, ठीक है ना। कोशिका में मैं डिटेल में बताऊंगा। अभी इसका आंसर जो है क्या हो जाएगा, कोशिका सिद्धांत किसने दिया था, तो ये स्लाइडेन और श्वान के द्वारा दिया गया था, ठीक है। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं अपना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि कोशिका झिल्ली के निर्माण के लिए आवश्यक प्रोटीन और लिपिड का निर्माण निम्न द्वारा होता है। देखिए कोशिका झिल्ली जो बनी होती है प्रोटीन और लिपिड, एक क्वेश्चन तो यहाँ से भी पूछा जा सकता है कि जो कोशिका झिल्ली होती है वो किससे बनी होती है, तो प्रोटीन और लिपिड के द्वारा बनी होती है, ठीक है ना। तो ये क्या वही पूछ रहा है, कोशिका झिल्ली के निर्माण के लिए आवश्यक प्रोटीन और लिपिड का निर्माण किसके द्वारा होता है, मतलब कि प्रोटीन और लिपिड किसके द्वारा निर्माण किया जाता है जिससे कि हम लोग कोशिका झिल्ली बना सकें या मतलब बन सके बॉडी में, तो वो होता है अंतःपारद्रव्यी जालिका होता है, ठीक है, इसके द्वारा ये निर्माण होता है। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। ये चीज़ें याद रखने की है।
अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है इनमें से कौन सा विकल्प राइबोसोम का कार्य नहीं होता है, ठीक है। पूछ रहा है राइबोसोम का कार्य क्या होता है। देखिए राइबोसोम का कार्य पहले याद रखो, फिर कौन सा नहीं है वो पता अपने आप चल जाएगा। राइबोसोम का जो काम होता है वो प्रोटीन अणुओं का निर्माण करता है। हमारी बॉडी में जो प्रोटीन का निर्माण होता है वो राइबोसोम द्वारा होता है, ठीक है। और साथ ही साथ वो एंजाइम को भी निर्माण करता है, ठीक है। तो इसके अलावा जो काम होगा वो नहीं करता है, ठीक है। तो पहला दूसरा तो सही है, तो ये आंसर हो ही नहीं सकते, क्योंकि एंजाइम निर्माण में मदद और उसमें प्रोटीन निर्माण में मदद राइबोसोम कहा जाता है, ठीक है। कई जगह तो राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है, ठीक है। इसके लास्ट दो ऑप्शन क्या कह रहा है, कह रहा है कि ये यह हार्मोन के निर्माण में मदद करता है, ये गलत है। राइबोसोम हार्मोन के निर्माण में मदद नहीं करता है। यह और क्या कह रहा है, यह स्टार्च अणुओं के निर्माण में मदद करता है, ये भी गलत है। तो ऑप्शन थ्री और फोर कहाँ पे दे रखा है, थर्ड एंड फोर्थ, ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाता है, तीसरा वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आज का लास्ट क्वेश्चन था हमारा, ठीक है ना। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन पसंद आया होगा। हम लोग अभी चैप्टर वाइज PRACTICE SET, ये हमारा पहला PRACTICE SET था। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट चैप्टर पे कुछ आठ से दस क्वेश्चन का PRACTICE SET लेंगे और वो भी सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर या फिर एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे और सारा का सारा कंटेंट आपका एनसीईआरटी का होगा, ठीक है। तो अभी के लिए इतना रखते हैं, फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much.